हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बाक तो माई यूट्यूब चैनल आज का डेट है सेवन्त ऑप चुलाई एंड समय हो रहा है 9.55 फ्रेंट्स एड़िच्यू नों कि मैं महंद सिंग धोनी का बहुत बड़ा फैन हूं तो सबसे पहले महंद सिंग धोनी को हैपी बर्डे और आप भी इनको कमेंट करके उनको हैपी बर्डे वीच कर सकते हैं प्रीच कमेंट कीजिए एमस दोनी को हैपी बर्डे तो सबसे पहले मार्केट में पोजीशन देख लेते हैं मार्केट में पोजीशन क्या है आज हमने इना दो बार सी लिया है एक बार तो इसका सी लिया है जो कि जि देख लेते हैं, market का डारेक्षन देखेंगे ना friends, तो market काफी ज्यादा बुलिस है, and marketing अपने ही उसमें चल ला है, क्योंकि global market जो है थोड़ा सा बेरिस है, global market में जो closing हुई है, वो थोरी सी बेरिस हुई है, but Indian market जो काफी ज्यादा बुलिस है, all time high पर है, तो market में all time high लगा यहाँ पर consolidation हुआ यह nifty का chart है और उसके बाद यह अच्छी खासी green candle वनी थी yesterday and वापस से उसका follow through मिल ला है आज ना market में gap down opening हुई निफ्टी पर देखेंगे ना तो market में gap down opening हुई पर gap down opening ना कल के swing low के आसपास हुई थी यहाँ पर यहाँ पर हुई थी market थोड़ा सा नीचे गया और वापस से market उपर क्योर जा रहा है तो market काफी strong है market में काफी strong momentum मिल ला है बैंक निफ्टी comparatively थोड़ा सा वीक है बैंक निफ्टी को डेली चार्ट पर देखे न तो market में जो all time high लगा था उसके बाद market इस अपने ही range में consolidate कर रहा है थोड़ा सा हम लोग उस मितलब उसमें थोड़ा सा बैंक निफ्टी से पीछे हैं तो आज भी जो है आज का आज का भी जो ट्रेड अगर देखा जाए तो एक मिट चार्ट पर देखेंगे तो निफ्टी ने कहीं भी pullback नहीं दिया अगर आपको इस पर इस चार्ट पर हमें प्रॉफिट भी मिला बट बैंक निफ्टी हमें सम्हाव थोड़ा सा परिशान कर रहा है तो मार्केट में व्यू बुलिस है मार्केट में एज ग्लोबल मार्केट सेंटिमेंट के कारण जो है ना मार्केट से गैब डाउन ओपनिंग हुई है बट अगर सॉर्ट कवरि च्रॉंग है एंड जो जो बैंकंग का स्टक्टर देखे तो डेली चर्ट पर यहां दिख रहा है आवर्ली चर्ट पर अगर्स उपर जाता है तो अचिखास सी सबसे बच्छा बात है कि जो HDFC Twins है, HDFC Twins से strong है, Axis और ICIC से थोड़ा सा जो है, ड्रैग कर रहे है market को, and Kotec Bank भी strong है, SBI भी almost strong है, सबसे अच्छा Reliance, Reliance is very strong, and it is pulling the market, currently हम लोग जो है, 1800 के आसपास के profit में आ गए है, market में एक अच्छा जो है, उपर साइड का momentum देखने को मिला है, तो वेट करते हैं अपने trade के साथ, जैसा होगा, अपडेट करेंगे, बने रहे हैं मेरे साथ, Welcome back friends, हमें होड़ा है 10.13, और currently हम ने इस पर 8700 रुपी से loss book का लिया है, actually market जो है, market तुछा वाड बीएव कर रहा है, nifty देखी, यहाँ पर breakout दिया था, तो हो सकता है कि जो buyers हैं, जो call buyers हैं, या put sellers हैं, उनको परिशान करने के लिए market नीचे आ सकता है, तो market में currently जो है, हम लोग इस पर 400 रुपीस का सब्स प्रॉफिट बेट हैं, वो बहुत minor है, and options में भी देखेंगे, तो options में भी momentum है, put side में, तो थोड़ा सा, अगर माली जो ऊपर से वापस से नीचे आता ना, तो एक अच्छा खासा selling हो सकता है, global market के sentiment के साथ, तो अभी थोड़ा सा हम लोग को है, अपना direction चेंज करना पड़ेगा, या फिर market के साथ, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, सिंग करने के लिए, 50 quantity is still adding, और हमने फ्रेस से एक फिन निफ्टी का पी लिया है, 20,250 का, at the rate average price of 150 and 162 के असपास current price चल ला है, तो 10% के असपास यहां भी हमें gain हो रहा है, market के momentum देखे ना, तो market के momentum थोड़ा सा change हो रहा है, bank nifty अगर यहां smaller time frame पे देखे तो smaller time frame पे एक M pattern type का बनाया था, उसके बाद हमने अपना जो है, उसके breakdown के बाद हमने अपना view CE से PE के तरफ जो है change किया, तो यहां पे एक slightly M pattern बनाया है और फर्स time, second time and third time यहां से rejection किया ना, तो कहीं ना कहीं हमने यहां पे अपना view change किया और वापस से हम लोग PE के साइड आया, PE के साइड हमें अच्छा profit होड़ा है currently और जो हम लोग CE के साइड जो loss किये थे वो भी cover up हो चुगा, अच्छा कासा 8700 की आसपास का loss हो गया था and nifty भी consequently nifty भी fall कर रहा है and bank nifty भी fall कर रहा है तो दोनों में momentum similarly है, mid cap and small cap में सब में pain है and जो हम लोग का global market के रहे हैं बात करें थाना कि global market में थोड़ा सो sell-off है तो अब market उससे sink होता हुआ दिख रहा है, एक अच्छा प्राइस enterprise में लेगा buyers को अचीज़ अप्स सब सारे aligned है तो चलिए ठीक है वेट करते हैं अपने trade के साथ जैसा होगा अपडेट करेंगा फ्रेंट्स करेंट्ली 19,500, 20,000 के आसपास का profit हो रहा है वेल्कम बैक फ्रेंट्स है मैं हो रहा है 1147 और करेंट्ली देख रहे है ना निफ्टी बैंक निफ्टी और निफ्टी फैनाश्टी नो अल्मोस अपने डे के लोकिया असपास के है आसपास है में 20,400 इस्टिल विया मतलब गेटिंग फ्रेंट्स थोड़ा सा ना प्रेमियम असपास थोड़ा सा है तो मार्केटियां पर सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है देखते हैं जैसा अगर माले सपोर्ट लेकि उपर जाने की कोशिश करता तो एक बार SL लेके हम लोग वापस से रिंट्री के लिए करेंगे के मार्केट में अच्छा खासा करेक्शन भी हो मार्केट अच्छा आशना खासा फॉल हो चुका है अगर जा कि यहां फॉरा से थोड़ा से एक स्ट्रांग डिख्था है ए तो इस पर 185 के अकास अभी हाई लगा है तो आपको मैं दिखा देता हूं यहां पर 185 का हाई है 185 का हाई लगा है तो इस हाई में न हमारा जो पॉफित है 29-30,000 के अस पास था बट महां से मार्केट न एक रिट्रेस्मेंट दिया है और रिट्रेस्मेंट थोड़ा सा मुझे मितलब प्रॉलम कर रहा था इसलिए मैंने अपने ट्रेड को प्रॉफित में निकाल दिय इस पॉफित हुए ट्रेड पर लॉस नहीं करना है इतना इन लयगार पर हीज़ाas की करना है तो मार्केट का डिरेक्शन तो बिटेमें ऑफ्र से कोई सब्सक्द तो है अब्लस नहीं करना है तो मार्केट का ढूरब करते हैं फिर से कोई अवड़ के मिलेगे तो बैंक ना जरस्ट वीवैक पो टच किया था तो हमने वापस से सेल किया है और वापस से सेल करके हमने वापस से अभी पॉफिट हो बैठे हुए आई होब कि मैं भूल गया हूँ मैंने एक 169 पे वापस से सेल कर दिया था पहले और उसको 150 के आश्पास वापस से बाइ किया है तो करेंटली हम लोग का यह 150 के आश्पास बाइ है और करेंटली उसका प्राइस लाए 164 के आश्पास लाए तो इन आउट किये हैं थोड़ा सा और अच्छे जगा पी आउट मिल गाई यहां के आश्पास हमने सेल कर दिया था वापस से यहां पर वापस से बाइ किया है तो काफी अच्छा हमें इन आउट मिला है 30,000 के आश्पास का पॉक्ट में लाइस को थोड़ा सा ट्रेल करने की कोसिस करेंगे मार्के में मोमेंट तो फूट यहां पर यह जो अरण पर यह जो टीट पर यह रॉपे पॉफिट में था एंड विस में अच्छा का सब्सक्राइब तो मार्कें इस जगह पर ओवर ट्रेडिंग होगे साथ मार्के नीची आएगा नीची आएगा करके मार्केट ने एक अच्हा का साँ रिट्रेस्मेंट दिया हमें हमें एसल लेना पड़ा लॉस्ट को थोरी सी जगा पर Overtraiding होगी साइडवे मार्केट में होगी जिसकी विज़ासे हमें थृषँ सो कर्याइब आर्पर गया हम लोग यहां पर लॉस्ट ले लिया और वापस से म it's okay happens but over trading होगी over trading हमें control करनी पड़ेगी आज के लिए यही learning है बने रही है मेरे साथ फिर से मिलेंगे